नमस्कार दोस्तों, आप सभी का LawSikho के दैनिक समाचार विश्लेषण में आज के आर्टिकल्स देख लेते हैं। आज जो हम पहले विषय के बारे में चर्चा करने वाले हैं, ये हाल ही में कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के अंतर्गत गाइडलाइंस रूल्स लाए गए हैं, माफ कीजिएगा रूल्स लाए गए हैं सरकार के द्वारा, उस पर हम बात करेंगे। साथ ही साथ इन रूल्स को ई-कॉमर्स रूल्स कहा जाएगा, जो कि ई-कॉमर्स जो बिजनेस होता है अमेजन से, फ्लिपकार्ट से, मिंत्रा से, इन कंपनियों पर ये प्रभाव डालते हुए रूल्स रहेंगे। इनके रेगुलेशन के लिए, इनको रेगुलेट करने के लिए ये रूल्स लाए गए हैं, तो उन पर हम बात करेंगे कि इसका कैसा और किस तरीके से प्रभाव पड़ेगा। उसके बाद में आज का जो हमारा दूस-, दूसरा आर्टिकल है, एक लंबे विषय पर जो हमारी चर्चा चल रही है लगभग रोज ही, पेगासस, अ, स्पाईवेयर से जो प्राइ-, अ, यहाँ से प्रा-, प्राइवेसी इन्फ्रिंजमेंट हुआ है, यहाँ पर जो निगरानी जासूसी की गई है लोगों की, जिस तरीके से द वायर की खबर आई है उस बारे में हम चर्चा करेंगे। और साथ ही साथ जो सर्विलेंस law है हमारे भारत में, उस बारे में भी हम बात करेंगे। तो चलिए मैं आगे बढ़ूं उससे पहले मैं अपना परिचय करवाना चाहूंगा। मैं Khushwant Pawar, आप चाहे तो मुझसे ट्विटर और LinkedIn पर जुड़ सकते हैं, वहां पर आपको कोई प्रश्न हो, कोई फीडबैक हो तो मुझसे साझा कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी जानकारी मिल जाएंगी। तो चलिए आज का एमसीक्यू देखते हुए यह है कि शिव नंदन पासवान वर्सेस बिहार राज्य, ये निम्न में से किससे संबंधित है? निम्न जो विषय है उनमें से किससे संबंधित है? आपका ऑप्शन ए है ये कॉम्पनसेशन मुआवजे से संबंध रख-, रखता है, ऑप्शन बी है कैमरा ट्रायल से संबंध रखता है, ऑप्शन सी है ये कस्टोडियल डेथ से संबंध रखता है, या ऑप्शन डी ये पब्लिक प्रोसिक्यूटर मतलब सरकारी अभियोजक से ये संबंधित रख-, संबंध रखता है। अब बढ़ते हैं हमारे डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन की ओर। तो वो यह है कि भारत में सर्वेलेंस जो विभिन्न प्रकार के सब सर्वेलेंस law है भारत में, ये कौन-कौन से, जो निगरानी रखने के लिए जो कानून है हमारे देश में, ये कौन-कौन से है, इनमें से आपको, अ, कुछ की चर्चा करनी है, उनको लिस्ट करके आपको उनकी चर्चा करनी है। तो चलिए मैं आगे बढ़ूं उससे पहले आपको बताना चाहूँगा कि आप हमसे टेलीग्राम और लिंक और, अ, यहाँ पर इंस्टाग्राम के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी जानकारी मिल जाएंगी। अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं। तो चलिए जो हमारा पहला आज का आर्टिकल है ये ई-कॉमर्स रूल्स के बारे में है। ई-कॉमर्स रूल्स जो है कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 जो है उनमें अमेंडमेंट करके इन रूल्स को यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया गया है। तो ये लाए गए हैं कंज्यूमर अफेयर्स मंत्रालय के द्वारा, जो उपभोक्ता मामले का मंत्रालय है उनके द्वारा ये लाया गया है। तो यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा है कि वो एक एडवाइजरी काउंसिल सेटअप करेंगे for open network of digital commerce, O N D C, open network for digital commerce के लिए एक एडवाइजरी काउंसिल बनाई जाएंगी to digitise e commerce value chain. तो जो ई कॉमर्स की वैल्यू चेन है इसका डिजिटलीकरण करने के लिए यहाँ पर ये एडव-, अ, जो एडवाइजरी काउंसिल है वो लाई जाएंगी। तो ड्राफ्ट रूल्स क्या कहते हैं हम वो समझ लेते हैं। सबसे पहले ड्राफ्ट रूल्स की यहाँ आलोचना करते हुए इस आर्टिकल में राइटर ने बताया है कि इनका इंटेंट अपने आप में क्लियर नहीं है, ये क्या कहना चाहते हैं ये स्पष्ट नहीं है। सबसे पहली बात जो इस ड्राफ्ट रूल्स को देखकर समझ में आता है वो ये है कि one can be prevent firms from taking over commerce. तो यहाँ पर जो फर्म्स है वो कम्प्लीटली टेक ओवर ना कर ली, ना कर ले वाणिज्य का, उसके लिए ये कदम उठाता हुआ ये रूल्स जो है ड्राफ्ट रूल्स दिखते हैं। उसके अलावा भारत सरकार का जो मेक इन इंडिया है, हमारे प्रधानमंत्री का जो मेक इन इंडिया प्रोग्राम है, फ्लैगशिप गवर्नमेंट स्कीम है, इसको प्रमोट करने के लिए भी ये रूल्स लाए जा रहे हैं, ऐसा माना जा रहा है। तो यहाँ पर in principle the draft rules are unnecessary. Writer एक आलोचनात्मक टिप्पणी करते हुए कहते हैं कि अगर सैद्धांतिक रूप से देखें तो ये ड्राफ्ट रूल्स की कोई आवश्यकता ही नहीं है, क्योंकि already have consumer care centres, competition and other quality check, consumer courts for fraud. तो यहाँ पर जो इस रूल्स में जिस चीज़ों को एड्रेस करने की बात की गई वो हमारे पास में पहले ही मौजूद है, जैसे कंज्यूमर केयर सेंटर्स हो गए या कंपटीशन हमारे मार्केट में क्रिएट करना है तो उसके लिए सीसीआई उसकी तरफ देखता ही, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। उसके अलावा क्वालिटी चेक के लिए हमारे पास में पहले ही उपभोक्ता मंत्रालय और उससे जुड़े हुए और दूसरे विभाग है। उसके अलावा हमारे देश में कंज्यूमर कोर्ट्स, उपभोक्ता मामले के कोर्ट भी अगर फ्रॉड होता है तो उस स्थिति में ऑलरेडी मौजूद है। तो यहाँ पर रूल्स जो है अपने आप में ई-कॉमर्स जो कॉस्ट है ई-कॉमर्स का उसको बढ़ाएंगे, साथ ही साथ ब्यूरोक्रेसी जो है हमारी, जो यहाँ पर हमारा ब्यूरोक्रेटिक तंत्र है उसको भी अपने आप में बढ़ाएंगे और उनके लिए भी एक यहाँ पर जो वर्कलोड है वो बढ़ जाएगा और चीज़ें जिस तरीके से गतिशील होती है उसमें थोड़ा यहाँ पर विराम लग सकता है। तो यहाँ पर रूल्स जो है अगर कंज्यूमर को प्रोटेक्ट करने की बात कर रहे हैं तो इसमें से कुछ चीज़ें जो हम निकाल के लेकर आ सकते हैं वो ये है कि to ensure the consumer not cheated through leaking data, spamming and deceptive advertisement. तो आपने रूल्स लाए हैं कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के अंतर्गत लाए हैं, मतलब जो आपका प्रिंसिपल एक्ट है वो बात करता है कि उपभोक्ता के जो इंटरेस्ट है वो अपने आप में बचे रहे, उपभोक्ता के साथ में यहाँ पे किसी तरीके का फ्रॉड या जालसाजी ना हो। तो उसके लिए आपको समझने की ज़रूरत है, आपने जो रूल्स लाए हैं उसमें ऐसे प्रावधान होने चाहिए जिससे कंज्यूमर से का जो इंटरेस्ट है वो सिक्योर हो, कि कंज्यूमर जो है उपभोक्ता का बचाव हो, तो यहाँ पर उनसे चीटिंग ना हो। उसके अलावा उनका जो डेटा कलेक्ट किया गया है वो लीक ना हो या किसी और तरीके से इस्तेमाल ना किया गया हो। उसके अलावा स्पैमिंग ना हो उनके साथ में, और एडवर्टाइजमेंट जो रहते हैं, विज्ञापन जो रहते हैं अपने आप में काफ़ी भटकाने वाले रहते हैं, तो इस तरीके के डिसेप्टिव एडवर्टाइजमेंट्स नहीं आए। उसके अलावा मार्केट में मोनोपोली या डुओपोली ना क्रिएट हो, इसके लिए भी आपको कदम उठाने के रूल्स में चीज़ें शामिल करने की आवश्यकता है। और उसके अलावा जो दो चीज़ एड्रेस करने की बात करें, should address a market failure, यहाँ पर मार्केट फेलियर एड्रेस करने की ज़रूरत है। तो ये दो काइंड का हो सकता है। एक तो कंसंट्रेशन ऑफ पावर हो रहा है, मतलब जो शक्ति है उसका एकीकरण यहाँ पर हमें कंसंट्रेशन होते हुए दिखता है। मार्केट में जब भी हम ई-कॉमर्स की बात करें तो हमारे मुंह से दो शब्द ही निकलते हैं, अमेजन और फ्लिपकार्ट। तो यहाँ पे मार्केट में दो ही बड़े प्लेयर है और जो दूसरे लोकल प्लेयर्स है वो हमें एकदम नगण्य ही दिखते हैं। उसके अलावा इंफॉर्मेशन असिमेट्री, जिस तरीके से सूचना उपभोक्ता तक पहुंचनी चाहिए वो अपने आप में नहीं पहुंचती है। इवन जो हमारी सरकारी तंत्र है वहां तक भी यहाँ इंफॉर्मेशन नहीं आती है। तो अगर इसका हम पॉजिटिव साइड देखें, इन रूल्स का पॉजिटिव साइड भी कहा गया है कि ई-कॉमर्स अगर अपने स्पिरिट में यहाँ पे लागू होते हैं, अगर इम्प्लीमेंट प्रॉपरली होते हैं, तो कहीं ना कहीं मार्केट में जो एक मोनोपोली क्रिएट हो रही है ये उसको ख़त्म कर सकता है। उसके अलावा यूजर्स के लिए भी वैल्यू क्रिएट कर सकता है। अभी जैसे मैंने बताया कि मार्केट केवल दो ही प्लेयर जो है वो यहाँ पे डोमिनेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे एक और महत्वपूर्ण बात जो है वो फॉल बैक लाइबिलिटी की बात की गई है कि अगर मान लीजिए कि आप तक कोई उत्पाद आया, कोई प्रोडक्ट आपने ऑर्डर करा, आपके पास में आया, अब फ़ोन आपने आईफोन ऑर्डर कर लिया, आईफोन में कुछ डिटेक्शन, कुछ डिफेक्ट निकल के आता है, या आप कुछ और उत्पाद मंगाते हो उसमें कोई डिफेक्ट निकल के आता है, तो इसका जो लाइबिलिटी है, इसका जो रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगा वो रहेगा ई-कॉमर्स कंपनी का। उदाहरण दे के समझाया है, ये तो ऐसा हो गया कि अगर किराना स्टोर से आपने वॉशिंग पाउडर खरीदा है और वो डिफेक्टिव निकला तो इसके लिए किराना स्टोर वाला यहाँ पर व्यक्ति जिम्मेदार है। लेकिन अगर अपने आप में अगर हम समझे कि अगर 100 वॉशिंग पाउडर यहाँ पे निर्माण हुए हैं किसी कंपनी में, तो वहाँ पे एरर का चांस है एक वॉशिंग पाउडर खराब आ सकता है, और इसके लिए जिम्मेदार क्या वो किराना वाला है या वो कंपनी है जिन्होंने इसको मैन्युफैक्चर करा है। तो ये एक सवाल के साथ में यहाँ पे इस आर्टिकल में छुड़ा हुआ है। साथ ही साथ एक और बात की गई है कि system should be design in three layers of an open digital ecosystem. Digital ecosystem की हमने बात करी, ओपन नेटवर्क बताने की बात करी, उसके लिए ही एडवाइजरी काउंसिल जो है वो सेटअप की गई है। तो अगर आप एक ओपन डिजिटल इकोसिस्टम तैयार कर रहे हैं तो ये अपने आप में तीन लेयर का होना चाहिए, तीन सतह का होना चाहिए, जिसमें प्रौद्योगिकी, गवर्नेंस मतलब शासन और कम्युनिटी मतलब समुदाय, समाज का प्रताप बराबर रूप से यहाँ पे पार्टिसिपेशन होना चाहिए। तो संक्षिप्त में यहाँ पर बताया गया है क्या क्या इस रूल्स में है, क्या कमियां और खामियां इसकी बताई गई है। चलिए हमारे दूसरे आर्टिकल पे आते हैं जो कि सर्विलेंस, भारत में जो सर्विलेंस से संबंधित कानून है उसके बारे में बात करता है। तो पिछले कुछ दिनों से हम एक स्पाईवेयर के बारे में चर्चा कर रहे हैं, पेगासस स्पाईवेयर की बात कर रहे हैं। तो रिपोर्ट्स आई है, द वायर की सबसे पहले रिपोर्ट आई थी जिसमें बताया गया था कि 300 जो भारतीय हैं इन पर ये स्पाईवेयर ने इस पे इस्तेमाल किया गया और उनके लिए जासूसी इनके फ़ोन में घुस के सारा डेटा यहाँ पे निकाला गया है और उन पे जासूसी रखी गई है। अब गवर्नमेंट ने तो अपने आप में कल संसद में इस सारे मामले से अपना पल्ला झाड़ दिया और कह दिया है कि भारत की डेमोक्रेसी पे ये अटैक है और ये कहीं ना कहीं यहाँ पर गलत आरोप लगाए जा रहे हैं। अब एक विषय यहाँ पर चर्चा का ये हो जाता है कि भारत में सर्विलेंस जो है, सर्विलेंस से संबंधित कानून क्या है। तो भारत में दो मुख्य कानून है सर्विलेंस के संबंध में। सबसे पहले अगर हम देखें तो टेलीग्राफ एक्ट है अठारह का। टेलीग्राफ एक्ट अठारह का जो है, इसमें नाम से जैसे आपको पता चलता है टेलीग्राफ के संबंध में था, लेकिन साथ ही साथ इसमें फोन कॉल्स तक अब शामिल हो गए हैं रिसेंट कुछ अमेंडमेंट्स के द्वारा। तो इसका सेक्शन, इस एक्ट का सेक्शन फाइव सब क्लॉज टू ये कहता है allow interception detention of messages only in certain situation. तो यहाँ पर कुछ पर्टिकुलर स्थिति में मैसेजेस जो है, जो आपके संदेश है, उसका अवरोधन, इंटरसेप्शन मतलब उसे रोकना, अवरोधन का परमिशन गवर्नमेंट को मिलता है। अब ये जो अवरोधन होना चाहिए, इंटरसेप्शन या डिटेंशन होना चाहिए, ये लॉ फॉर इंटरसेप्शन होने की आवश्यकता है, मतलब ये कानूनी रूप से मान्य अवरोधन होना चाहिए। उसमें भी जो अवरोधन है ये जर्नलिस्ट जो है, जर्नलिस्ट मतलब हमारे जो न्यूज़पेपर या हमारे न्यूज़ चैनल्स है, इनके जो संपादक है, जो संवाददाता है, इनके ऊपर नहीं होना चाहिए। कुछ स्थिति में ही एक एक्सेप्शन है, उसी स्थिति में अगर देश की संप्रभुता या अखंडता, अखंडता के अगेंस्ट जाता है, उसी स्थिति में हो सकता है। इसके बाद में सुप्रीम कोर्ट ने इसी कानून के संबंध में उन्नीस सौ छियानवे में 1996 में PUCL versus Union of India के केस में कुछ चीज़ों को यहाँ पर चिन्हित किया गया है। तो यहाँ पर उन्होंने बताया गया है कि आप इंटरसेप्शन तभी कर सकते हैं जब ये एक प्रोसीजर के थ्रू जाए। तो पहले से कानून में तो कोई प्रोसीजर है नहीं, तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे गाइडलाइंस देते हुए एक प्रोसीजर सेफगार्ड बताया कि अगर आपको इंटरसेप्शन करना है तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो सेक्रेटरी है या होम मिनिस्ट्री के जो सेक्रेटरी उनके द्वारा होना चाहिए, और अगर स्थिति सेक्रेटरी नहीं अवेलेबल हो या स्थिति कुछ विपरीत हो तो इस स्थिति में एक्स्ट्राऑर्डिनरी कंडीशन में जॉइंट सेक्रेटरी से भी ये परमिशन ली जा सकती है। उसके बाद में आईटी एक्ट 2000 आए। आईटी एक्ट 2000 में जो सर्विलेंस का दायरा है ये इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन डिवाइसेस के लिए भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया। तो यहाँ पर जो मैंने बताया PUCL versus Union of India case में जो गाइडलाइंस दी गई थी उसी गाइडलाइंस को अपनाया गया और रूल 419A लाया गया टेलीग्राफ रूल्स में 2007 में, और आईटी रूल्स लाए गए 2009 में, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के इस दिशा निर्देश को सम्मिलित किया गया। तो अब बात करते हैं हम आईटी एक्ट के टेलीग्राफ एक्ट को हमने देख लिया। सेक्शन 69 जो है आईटी एक्ट का वो अलाउ करता है कि आप इंटरसेप्शन, मॉनिटरिंग और और यहाँ पर इंक्रिप्शन जो होता है उसका उलट जो होता है डिक्रिप्शन, वो आप कर सकते हैं। मतलब जो हमारे व्हाट्सएप इंक्रिप्टेड मैसेज रहते हैं एंड टू एंड इंक्रिप्टेड, तो यहाँ पर एक कोड्स के फॉर्म में जनरेट रहते हैं, तो आप उसको अगर इंक्रिप्शन को अगर आप यहाँ पे डिकोड कर रहे हो तो वो भी अलाउड है सेक्शन 69 ऑफ आईटी एक्ट में। तो यहाँ पर आप अवरोधन कर सकते हो, किसी पर निगरानी रख सकते हो, जो मैसेजेस दिए गए कोडिफाइड है उसको डीकोडिफाइड भी कर सकते हो। तो अपने आप में 69, सेक्शन 69 जो है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट का, ये काफ़ी एक बड़ा दायरा तैयार कर देता है। अब वे फॉरवर्ड क्या है? वे फॉरवर्ड है the wide reach of this law should be tested in court against the cornerstone of fundamental right. ये महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है क्योंकि निजता का अधिकार जो है हमें पुट्टास्वामी केस में मिला है। राइट टू प्राइवेसी जो है वो राइट टू लाइफ का अभिन्न अंग माना गया है, जो कि आर्टिकल 21 में अनुच्छेद 21 में हमें दिया गया है, जो हमारा फंडामेंटल राइट मौलिक अधिकार है। तो ये कोर्ट में जरूर जाके ये निजता के अधिकार के जजमेंट के बाद में ये टेस्ट होना चाहिए कि ये जो दोनों प्रावधान है इस दोनों कानून में, क्या ये अपने आप में सही है और क्या इनमें जो शक्तियां दी गई सरकार को, क्या वो अपने आप में सही है। तो अगर हम ग्राउंड्स देखें सेक्शन 5 में कब यहाँ पर इंटरसेप्शन हो सकता है, तो सबसे पहली बात संप्रभुता या अखंडता को हानि पहुंचे, देश की सुरक्षा को हानि हो या देश के जो फॉरेन स्टेट्स के साथ में संबंध है वो प्रभावित हो, सार्वजनिक व्यवस्था बिगड़े या कोई ऑफेंस हो, उसको प्रिवेंट करने के लिए किया जा सकता है। उसके अलावा जो 69 है सेक्शन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट में, उसमें दो चीज़ें और सम्मिलित की गई है। एक तो ये है कि यहाँ पे डिफेंस ऑफ इंडिया को शामिल किया गया है भारत की सुरक्षा को लेकर। दूसरा इन्वेस्टिगेशन ऑफ एनी ऑफेंस, मतलब कोई भी इन्वेस्टिगेशन के लिए कोई भी ऑफेंस ऑफेंस किया गया है, आरोप किया गया है, तो उसके अन्वेषण के लिए भी इस सेक्शन का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो चलिए, मुझे सुनने के लिए आप सभी का धन्यवाद। आज का हमारा विश्लेषण जो है वो यही समाप्त होता है। Thank you, stay tuned to law.